कक्षा आठ, विषय गणित, प्रत्यक्ष अनुपात का सूत्र। हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो? मेरा नाम है जग्गू। जग्गू बंदर, मस्त कलंदर। उछल कूद और धमा चौकड़ी, ये तो हैं जी मेरे काम। सबके मन को मैं बहलाता, जग्गू बंदर मेरा नाम। अरे वाह, आम। आम पीले पीले, मीठे और रसीले। जग्गू को जंगल में आम का एक पेड़ दिखा। उसने देखा कि उस पेड़ पर अस्सी आम लगे हैं। उसने सोचा कि ये सारे आम मैं अकेला ही खाऊंगा। अब जग्गू मन ही मन हिसाब लगाने लगा। यदि मैं एक दिन में पांच आम खाऊं तो ये आम कितने दिन चलेंगे? और यदि मैं एक दिन में आठ आम खाऊं तो मैं कितने दिन तक आम खा पाऊंगा? आइए हम जग्गू की सहायता करें। कुल आम है अस्सी। यदि जग्गू रोज पांच आम खाए तो उसके आम चलेंगे अस्सी को पांच से भाग कर देंगे तो हमें प्राप्त होगा सोलह। यानी यदि वह रोज पांच आम खाए तो सोलह दिनों तक उसे आम मिलते रहेंगे। यदि वह रोज आठ आम खाए तो कितने दिनों तक उसे आम मिलेंगे? दस। और यदि रोज चार आम खाए तो उसे आम मिलेंगे बीस दिनों तक।
यदि जग्गू रोज के 10 आम खाए तो उसे 8 दिनों तक आम मिलते रहेंगे। और यदि वह एक ही दिन में 20 आम खा जाएगा तो उसे केवल 4 दिनों तक ही आम खाने को मिलेंगे। तो इस सारणी में हमने यह भी देखा कि यदि जग्गू एक दिन में कम आम खाएगा तो उसे अधिक दिनों तक आम खाने को मिलेंगे, परंतु यदि वह एक दिन में अधिक आम खाएगा तो उसे कम दिनों तक ही आम खाने को मिलेंगे। इसी को कहते हैं प्रतिलोम अनुपात। जब एक राशि घटे और दूसरी बढ़े, या फिर पहली राशि बढ़े और दूसरी घटे, इसे ही कहा जाता है प्रतिलोम अनुपात। प्रतिलोम अनुपात। आइए हम रोज खाए आमों की संख्या को दिनों से गुना करके देखें। 5 को 16 से गुना किया तो हमें प्राप्त हुआ 80। 8 को 10 से गुना करने पर हमें प्राप्त हुआ 80। 4 को 20 से गुना करने पर भी हमें प्राप्त होगा 80। और 10 को 8 से गुना करने पर हमें प्राप्त होगा, अरे वाह, ये भी 80। और 20 को 4 से गुना करने पर हमें प्राप्त होगा 80। तो आपने देखा रोज खाए आमों की संख्या को दिनों से गुना करने पर हमें प्राप्त होगा 80, जो कि थे कुल आम। तो दोस्तों, इससे हमने क्या सीखा कि यदि रोज खाए आमों की संख्या को x माने और दिनों को y, तो x1 गुना y1 बराबर होगा हमेशा x2 गुना y2 के। ही प्रतिलोम अनुपात के लिए सूत्र है x1 y1 बराबर x2 y2, यानी x1 गुना y1 बराबर है x2 गुना y2 के। तो ये प्रतिलोम अनुपात के लिए हमारा सूत्र है। धन्यवाद।